हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है और नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। आप सभी कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम आपके साथ में फिर से नवरात्रि के लिए स्पेशल थाली की रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए इसको फटफट फटाफट बनाते हैं। इसके लिए हमने एक ले लिए थे पैन, उसमें हम डाल दिए हैं घी और आज हम मीठे में बनाएँगे ये मखाने की खीर। तो इसके लिए पहले हम मखाने को रोस्ट कर लेंगे। तो इसको अच्छे से चलाते रहेंगे और रोस्ट कर लेंगे मखाने को। मखाने हमारे लगभग रोस्ट हो चुके हैं, तो हम इसको साइड में कर रख देंगे हम। फिर गैस ऑन करेंगे और हम चढ़ाएँ पैन। इसमें हम डालेंगे दूध, इसमें हम डाल देंगे केसर और इसको मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे इलायची पाउडर, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे शक्कर। शक्कर आप अपने हिसाब से रखिए, जितना मीठा आपको पसंद हो उस हिसाब से शक्कर डालें और अच्छे से मिक्स कर दें। फिर इसमें हम डाल देंगे मखाना जो हमने रोस्ट करके रखा था और अच्छे से जब पक जाए सब मखाने वगैरह हमारे, तो उसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में बादाम, काजू और नारियल घिसा हुआ डालें। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। खीर तैयार हो चुकी है, अब उसको साइड में रख देंगे। अब हम बनाएँगे केले का टिक्का। इसके लिए हमने केला ले लिए हैं और उसके आगे पीछे की जो जड़ें होती हैं उसको काट देंगे और हम प्रेशर कुकर में डाल के ढक्कन लगा देंगे। तीन से चार सीटी आने तक का वेट करेंगे। तब तक हम तीना का चावल ले लिए हैं जो कि हमको फल वही बनाना है थाली में। तो उसको धुल के अच्छे से हम फूलने के लिए रख देंगे दस से बीस मिनट के लिए। और उसके बाद पनीर को हम का, काट लिए हैं क्योंकि हम बनाएँगे आज शाही पनीर। इसके लिए एक पैन में घी डाल दिए। अब हम पनीर को रोस्ट कर लेंगे, सॉरी फ्राई करेंगे पनीर को। ज़्यादा नहीं फ्राई करेंगे, हल्का फुल्का फ्राई कर लेंगे। फिर इसके लिए मसाले तैयार करेंगे। इसके लिए हमने ले लिए हैं अदरक, लवंग, इलायची, हरी मिर्च और चार से पाँच वो काली मिर्च और साथ में हमने डाल दिया बादाम और काजू। इन सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा जब अच्छे से भून जाए फिर इसमें हम डाल देंगे टमाटर। अगर आप व्रत में टमाटर वगैरह नहीं खाते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें हमने अदरक भी डाला था और साथ में हमने डाल दिया इसमें सेंधा नमक, जब जिससे कि हमारी टमाटर अच्छे से गल जाए। मसाले भी तैयार हो गए। अब इसको ग्राइंडर में डाल के इसको हम कर लेंगे ग्राइंड। ये पनीर की रेसिपी बहुत ही जल्दी बनते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। अब जो ज़रूरी नहीं है कि हम लोग ये व्रत में ही खाएं, ऐसे भी हम बना के खा सकते हैं। और इसमें हम डाल दिए हैं फ्रेश क्रीम और इसको ग्राइंड कर लेंगे। फ्रेश क्रीम की जगह पे अगर नहीं हो आपके पास तो आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। और हमारे पीटूट एकदम तैयार है शाही पनीर के लिए। अब उसी पैन में जिसमें हमने पनीर फ्राई किया था उसी पैन में हमने एक चम्मच घी डाल दिए और जो हमने पीरूट तैयार किया है वो डालेंगे।
और इसको अच्छे से मिक्स करके ग्रेवी को उसमें हम डाल देंगे, जो हमने फ्राई करके रखे थे पनीर वो। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, ये फटाफट बन जाते हैं, इसमें टाइम बिल्कुल नहीं लगते हैं ये शाही पनीर बनाने में। ये हमारी पनीर भी तैयार हो चुके हैं, तब तक केला भी हमारी उबल गए हैं, हमने गैस को ऑफ़ कर दिया था। अब इसको हम एक एक करके निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम चलते हैं चावल बना लेंगे, जो हमने तीना का चावल भिगो के रखा था उसको बनाने के लिए इसमें हम डाल दिए जीरा, अदरक, हरी मिर्च। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल दिए हैं आलू और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो हमने तीना का चावल रखे थे फुला के धुल के उसको हम डालेंगे इसमें और उसमें हम डाल दिए हैं पानी। हमने एक कप चावल लिए थे, उसमें दो कप पानी डालेंगे क्योंकि जिस चीज़ से हम चावल है उसी कप से हम डालेंगे इसमें पानी। इसमें हम डाल दिए काली मिर्च पाउडर, साथ में हमने डाल दिया नींबू का रस, स्वाद के अनुसार नमक। सब चीज़ को मिक्स करके ढक देंगे और ढकने के बाद देख सकते हैं दस मिनट बाद हमारे चावल बन चुके हैं। अब इसको हम रख देंगे साइड में। चावल पक चुके हैं। अब इसको देंगे घी लिए हैं पैन में और इसमें हम डाल दिए हैं काजू। और काजू फ्राई करके अब डाल हम स्टार्टिंग में भूल गए थे काजू फ्राई करके डालना, इसलिए लास्ट में डालें, आप शुरू में ही डाल सकते हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और साइड में रख देंगे। फिर हम लिए एक पैन, उसमें हम मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे क्योंकि हमको केले के टिक्के में इसकी ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए हम मूंगफली रोस्ट कर लेंगे और केले भी हमारे ठंडे हो गए, इसको हम छिलका हटा लेंगे। केला हमारे छील चुके हैं, अब इसको हम मैश कर लेंगे। केला हमारे मैश हो चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने मूंगफली रोस्ट किया था वो अदरक और हरी मिर्च डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद केले के में डालेंगे हम नमक स्वाद के अनुसार, इसमें डालेंगे जीरा पाउडर और जो हमने मसाले तैयार करके रखे थे वो डाल के और धनिया पत्ता डाल के इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर केले का टिक्का ट्राई करें, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। अब उसको हम साइड में रख देंगे। फिर हम कुट्टू के आटे के पराठे बनाएँगे। इसके लिए हमने कच्चे आलू लिए थे, उसको छील के ग्राइंड कर लिए हैं उसमें हम डाल दिए हैं नमक। साथ में इसमें हम डालें हैं कुट्टू के आटा। कुट्टू के आटा आप अपने हिसाब से डालें, जितना आपको लगे कि थोड़ा थोड़ा करके डालने से क्या होता है ना, अंदाज़ मिल जाता है कितना इसमें लगेगा कुट्टू के आटा। और उतना ही आलू में हमने कुट्टू के आटे के सान लिया है, सो थोड़ा सा उसमें घी लगा दिए हैं और रख दिए हैं साइड में। अब हम केला के टिक्का के शेप देके और हम केला के टिक्का को तैयार करेंगे। इस तरीके से हम डाल दिए हैं पैन में। एक तरफ़ सिक चुके हैं हमारे जो केले के टिक्के हैं और इसको पलट के अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे।
हमारे केले के टिक्के भी तैयार हो गए अब आती है पराठे बनाने की कुट्टू के आटे की। ये हमने ले लिया एक बड़ी सी लोई और इसको घी लगा लेंगे। घी लगाने से ये होगा कि हमारे जो बेलने चौकी में वो चिपकेगा नहीं, आसानी से छोड़ देंगे। तो क्या होता है ना, ये बहुत प्रॉब्लम होती है, जब चिपक जाते हैं तो जल्दी निकल नहीं पाते हैं। इसके लिए कभी भी बनाए तो उसमें घी लगा के फिर बेलें। उसके बाद हम इसको तावे पे डाल देंगे, इसको उलटते पलटते के अच्छे तरीके से सेक लेंगे। अब एक तरफ़ से सीख चुके हैं, अब एक तरफ़ से पलट देंगे इसको। अब इसमें हम लगा देंगे घी, क्योंकि व्रत के जितनी भी खाना होता है, थाली वगैरह भोजन जो बनता है, घी में ही ज़्यादा करके बनते हैं, नहीं तो साथ में मूंगफली का तेल आप लोग यूज़ करें तो मूंगफली का तेल में बनता है। और इस तरीके से हमारे थोड़ा सा पराठे छोटे छोटे थे, हमारे पराठे भी तैयार हो गई हैं। शाही पनीर, साथ में मखाने की खीर, केले के टिक्के, साथ में हमने जो राइस बनाए थे, चावल, कुट्टू तीने के चावल का वो, और साथ में पराठा। हमारी थाली तैयार है। अगर पसंद आ जाए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कैसी लगा लगी हमारी ये रेसिपी आप लोगों को। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।